Good morning dear students, welcome to online classes. आज हम क्लास सेकंड के मैथ्स का एक्सरसाइज 1.7 से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमें मल्टीप्लाई करना है फिर से। तो मल्टीप्लाई करना है, जैसे 151 को मल्टीप्लाई करना है विथ सिक्स के साथ। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम प्लेस वैल्यू देखते हैं। जैसे ये हमारा वन है, ये हमारा टेन है और ये हमारा हंड्रेड प्लेस वैल्यू है। तो सिक्स को हम मल्टीप्लाई करेंगे इन यानी कि नंबर्स के साथ। सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी है। सिक्स को अगर हम फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आते हैं थर्टी। तो थर्टी का जो वंस के प्लेस वैल्यू पे जो नंबर आते हैं ज़ीरो, इसको हम यहाँ पे नीचे रखते हैं। और हमारा जो टेंस के प्लेस वैल्यू पे जो थ्री है, इसको हम हंड्रेड के नीचे यहाँ पे कैरी करते हैं। तो ये हुआ। अब सिक्स वन ज़ा six, six plus three that is nine, nine hundred six हमारा आंसर आ जाते हैं। अब similarly two hundred eighty three multiplied by three, ये हो गया हमारा वंस का प्लेस वैल्यू और ये टेंस और ये हमारा हंड्रेड। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री एट ज़ा क्या होते हैं, ट्वेंटी फोर होते हैं। थ्री और एट को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर हमारा ट्वेंटी फोर आएगा। ट्वेंटी फोर के जो नंबर वंस पे है, जैसे ये फोर है, इस वंस के प्लेस वैल्यू पे जो नंबर आते हैं उसको हम यहाँ पे नीचे लिखते हैं। और जो टेंस के प्लेस वैल्यू पे जो नंबर है, जैसे ये यहाँ पे टू है, इस टू को हम हंड्रेड के नीचे यहाँ पे कैरी कर देते हैं। थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, तो टू फोर को यहाँ पे लिखा हमने, टू को यहाँ पे हंड्रेड के नीचे कैरी कर दिया। अब थ्री टू ज़ा six, six plus two that is eight, तो हमारा आंसर जो यहाँ पे आते हैं वो एट हंड्रेड फोर्टी नाइन आ जाते हैं। सिमिलरली हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है three hundred eighty four multiplied by two. ये हमारा वंस का प्लेस वैल्यू है, ये टेंस है और ये हमारा हंड्रेड है। तो टू फोर ज़ा एट, टू एट ज़ा सिक्सटीन, अगर हम टू को एट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन आ जाते हैं। सिक्सटीन के वंस पे जो प्लेस वैल्यू, वंस पे जो यानी कि नंबर, वंस प्लेस वैल्यू पे जो डिजिट है, जैसे यहाँ पे सिक्स है, इसको नीचे रखते हैं यहाँ पे। फिर टेंस के प्लेस वैल्यू पे जो भी डिजिट है, जैसे यहाँ पे वन है, इस वन को हम कैरी करते हैं यहाँ पे हंड्रेड के नीचे, इधर यहाँ पे। टू थ्री ज़ा six, six plus one seven, seven hundred sixty eight आप लोग हमारा आंसर आ जाते हैं। तो होप आप लोगों को समझ में आया होगा। और एक क्वेश्चन करते हैं, three hundred fifteen multiplied by three, ये हमारा वंस का प्लेस वैल्यू है, ये टेन से और ये हमारा हंड्रेड है। अब थ्री फाइव ज़ा होते हैं, थ्री को अगर हम फाइव के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर आ जाते हैं हमारा फिफ्टीन। वंस प्लेस वैल्यू पे जो भी नंबर आते हैं उसको हम नीचे रखते हैं, जैसे यहाँ पे फाइव आया। अब टेंस प्लेस वैल्यू पे जो भी नंबर आते हैं, जैसे यहाँ पे वन वन आया, इस वन को हम यहाँ पे इस यानी कि टेन के नीचे कैरी करते हैं यहाँ पे। तो थ्री वन ज़ा थ्री प्लस वन फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन हंड्रेड फोर्टी फाइव हमारा आंसर आया। और एक क्वेश्चन है, जैसे यहाँ पे two hundred twenty seven multiplied by three, three seven ज़ा, थ्री को हम सेवन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी वन आ जाते हैं। इस ट्वेंटी वन में से वंस के प्लेस वैल्यू पे जो नंबर है, जैसे यहाँ पे वन है, उसको हम नीचे रखते हैं, और टेंस के प्लेस वैल्यू पे जो नंबर है, जैसे यहाँ पे टू है, इस टू को हम टेन के नीचे यहाँ पे कैरी कर देते हैं। तो थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस टू एट, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स हंड्रेड एटी वन हमारा आंसर आया। होप आप लोगों को समझ में आया होगा। अब आप लोगों को यहाँ पे पेज नंबर 92 पे जो होमवर्क के, के लिए करना है आपको, एक्सरसाइज 1.7 का फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड रो तक आज के लिए आप लोगों को होमवर्क करना है अपने यानी कि स्कूल कॉपी पे। आज डेट हमारा 28 है, तो आप लोगों को यहाँ पे फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड यानी कि रो तक यहाँ तक आप लोगों को स्कूल अपने स्कूल के कॉपी पे आप ये होमवर्क के लिए लिखना है, यानी कि इनको कंप्लीट करना है। तो कल इससे आगे हम स्टार्ट करेंगे। Thank you, have a nice day.